हेलो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कुछ ऐसी कमांड्स के बारे में, कुछ ऐसे ट्रिक्स के बारे में जिनकी हेल्प से आप अपने कंप्यूटर की पूरी डिटेल फाइंड कर सकते हैं, like that serial number, host name, उसका कंप्यूटर नेम, और साथ ही इसमें मैं आपको बताऊंगा कि आप किस तरीके से किसी भी प्रोग्राम्स को कमांड के थ्रू Uninstall कर सकते हैं। दोस्तों, इन कमांड के थ्रू आप अपने कंप्यूटर की पूरी डिटेल फाइंड कर सकते हैं, लाइक that कि इसमें कौन सी हार्ड डिस्क लगी है, किस कंपनी की हार्ड डिस्क लगी है, और साथ ही उसके पूरे हार्डवेयर के बारे में, और साथ ही कि इसका कंप्यूटर नेम क्या है, इसका serial number क्या है, और बहुत कुछ। तो दोस्तों, अगर आप भी जानना चाहते हैं इन कमांड्स के बारे में तो इस वीडियो लास्ट तक जरूर देखें। सो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर प्रतीक सिंह और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Better Tricks. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, अब हम आ चुके हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे और अब हम यहाँ पे जानेंगे कि किस तरीके से हम अपने कंप्यूटर या Laptop की डिटेल निकाल सकते हैं, उसका host name फाइंड कर सकते हैं, उसके बारे में पूरी डिटेल निकाल सकते हैं, साथ ही उसका serial number निकाल सकते हैं और किस तरीके से हम अपने कंप्यूटर Laptop से किसी भी प्रोग्राम को Uninstall कर सकते हैं with the help of command prompt. तो सबसे पहले हम यहाँ पे डिटेल निकालेंगे, उसके लिए हमें अपने कंप्यूटर Laptop के कीबोर्ड की विंडोज और आर की बटन को प्रेस करना है। जैसे ही हम विंडो और आर की बटन को प्रेस करेंगे, हमारे सामने रन प्रॉम्प्ट ओपन हो जाएगा। यहाँ पे हमें टाइप करना है एक कमांड जिसका नाम है एम एस इन्फो थर्टी टू। इसको टाइप करने के बाद हमें इंटर कर देना है। अब दोस्तों, जैसे ही हम इंटर करेंगे, हमारे सामने सिस्टम इंफॉर्मेशन विंडो ओपन हो जाएगी। अब यहाँ पे हमें थोड़ा सा वेट करना होगा, हो सकता है कि इसमें पाँच सेकंड लोडिंग में लग जाए टाइम, ठीक है। उसके बाद अब आप यहाँ पे समरी देख सकते हैं। सबसे पहले आपको यहाँ पे ऑपरेटिंग सिस्टम का नेम दिख जाएगा कि हमारे कंप्यूटर या Laptop पे कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल्ड है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं विंडोज़ 10 प्रोफेशनल इंस्टॉल्ड है। इसका बिल्ड वर्जन भी यहाँ पे आपको सामने मिल जाएगा, ठीक है। ओएस मैन्युफैक्चर भी मिल जाएगा, क्योंकि आप जानते हैं कि Windows operating system Microsoft corporation बनाता है, तो उसका नेम भी यहाँ पे लिखा हुआ है। सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पे सिस्टम नेम, सिस्टम नेम को ही host name बोलते हैं, ठीक है। तो इसका सिस्टम नेम ये है इस Laptop का। इस Laptop का जो मैन्युफैक्चर कंपनी है वो सोनी कॉर्पोरेशन यहाँ पे लिखा हुआ है। यहाँ पे सिस्टम मॉडल लिखा हुआ है, सिस्टम टाइप लिखा हुआ है, यानी ये 64 बेस्ड कंप्यूटर है तो 64 यहाँ पे लिखा रहेगा। अगर 32 बिट बेस्ड रहेगा तो यहाँ पे एक्स एट्टी सिक्स लिखा रहेगा, ठीक है। यहाँ पे प्रोसेसर लिखा हुआ है, कौन सा प्रोसेसर इस पे इंस्टॉल्ड है, बायोस वर्जन डेट लिखा हुआ है कि लास्ट टाइम कब अपडेट हुआ था, बायोस वर्जन यहाँ पे लिखा हुआ है, सामने बायोस मोड लिखा हुआ है, सारी चीज़ें यहाँ पे आपको मिल जाएंगी। अब अगर आप यहाँ पे नीचे साइड देखेंगे तो यहाँ पे आपको इसका रैम भी दिख जाएगा कि कितने जीबी रैम यहाँ पे इंस्टॉल्ड है इस पे, ठीक है। यहाँ पे आपको फिजिकल मेमोरी भी दिखेगा और वर्चुअल मेमोरी भी दिखेगी। उसके बाद अगर आपको हार्डवेयर रिसोर्सेस को चेक करना है कि हार्डवेयर रिसोर्सेज, तो आप यहाँ पे हार्डवेयर रिसोर्सेज पे क्लिक करके इसके बारे में चेक कर सकते हैं। अब यहाँ पे कंपोनेंट्स पे चेक करके आप इस पे लगे हुए सारे कंपोनेंट्स को चेक कर सकते हैं, लाइक that C D ROM, इनपुट आउटपुट पोर्ट्स, सारे जितने भी पोर्ट्स हैं, लैन पोर्ट के बारे में आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। नेटवर्क पे जाके एडाप्टर के बारे में चेक कर सकते हैं, ठीक है, कौन सा एडाप्टर लगा हुआ है उसकी सारी डिटेल आपको मिल जाएंगी, प्रोटोकॉल्स दिख जाएंगे। यहाँ पे अगर आप स्टोरेज पे जाएंगे तो आपको यहाँ पे डिस्क से रिलेटेड इसमें जो हार्ड डिस्क लगी हुई है वो किस टाइप की हार्ड डिस्क है, यहाँ पे आप देख सकते हैं हार्ड डिस्क लगी हुई है, हार्ड ड्राइव यहाँ पे लिखा रहेगा। अगर आपके Laptop पे एसएसडी लगा हुआ है तो यहाँ पे एसएसडी के लिखा रहेगा, हार्ड डिस्क ना लिख के, ठीक है। कितने जीबी की साइज है वो भी यहाँ पे आपको मिल जाएगा, ठीक है, इसका मॉडल भी मिल जाएगा आपको, ठीक है। इस तरीके से आप सारी चीज़ें इस पर पता कर सकते हैं। अगर सॉफ्टवेयर इन्वायरमेंट के बारे में पता करना है तो इन सारे सॉफ्टवेयर की भी डिटेल आपको मिल जाएंगी इस कमांड के थ्रू, ठीक है। एक ही जगह पे आपको सारी डिटेल मिल जाएगी। अब आपको अगर serial number फाइंड करना है तो उसके लिए हमें फिर से विंडो और आर के बटन को प्रेस करना है, उसके बाद CMD टाइप करना है और इंटर कर देना है। आपको serial number हमेशा ही या तो आपको Laptop के नीचे लिखा रहेगा, अगर नीचे साइड आपको नहीं मिलता तो फिर आपको कमांड चलाना होगा। दोस्तों serial number फाइंड करने के लिए कमांड है W M I C space BIOS space get space serial number. Serial number एक साथ रहेगा। उसके बाद अगर आप इंटर करते हैं तो आपको यहाँ पे serial number मिल जाएगा। यहाँ पे मैंने ब्लर करके रखा हुआ है, ठीक है, लेकिन यहीं पे आपको serial number मिलेगा। अब इसके बाद अगर आपको किसी भी प्रोग्राम को Uninstall करना है, आपके कंप्यूटर से किसी भी सॉफ्टवेयर को Uninstall करना है कमांड प्रॉम्प्ट के थ्रू, तो आपको CMD टाइप करना है। उसके बाद कमांड प्रॉम्प्ट पे राइट क्लिक करना है, रन एज एडमिनिस्ट्रेटर पे क्लिक कर देना है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे पहले एक कमांड चलानी होगी डब्ल्यू एम आई सी और उसके बाद इंटर कर देना है। यहाँ पे आप सारी कमांड्स चलेंगी। तो सबसे पहले आपके कंप्यूटर में अगर चेक करना है कि कौन-कौन से सॉफ्टवेयर इंस्टॉल्ड हैं, तो इसके लिए आपको एक कमांड चलाना होगा product space get space name. अगर आप एंटर करते हैं तो इस पे इंस्टॉल्ड सारे सॉफ्टवेयर्स मिल जाएंगे, उसकी पूरी लिस्ट आ जाएगी। हालांकि यहाँ पे आपको पूरे 100% सॉफ्टवेयर्स की लिस्ट नहीं मिलती है, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं सारी लिस्ट आपको यहाँ पे मिल जाएगी। अब यहाँ पे अगर आपको किसी भी प्रोग्राम को Uninstall करना है तो या उसके लिए कमांड होता है product space where space name, उसके बाद आपको इक्वल टू लगाना है और डबल इन्वर्टेड कॉमर्स के अंदर उसका नेम लिख देना है, ठीक है, नेम ऑफ द प्रोडक्ट. यहाँ पे मैं आपको सिर्फ नेम ऑफ द प्रोडक्ट लिख के बता देता हूँ डबल इन्वर्टेड कॉमर्स के अंदर। उसके बाद आपको स्पेस देना है कॉल, उसके बाद Uninstall लिखना है। यहाँ पे आपको उस पार्टिकुलर सॉफ्टवेयर का नाम लिखना है, ठीक है, जो भी उसका नेम है यहाँ पे आपको इस लिस्ट में मिल जाएगा। जैसे कि अगर गूगल अपडेट हेल्पर को Uninstall करना है तो यहाँ पे आपको गूगल अपडेट हेल्पर नेम लिखना पड़ेगा, ठीक है। मैं चलिए आपको करके भी ये बता देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे मैं टाइप कर देता हूँ Google space update space helper, ठीक है। तो दोस्तों जैसे ही हमने यहाँ पे इंटर किया, अब इस सिस्टम पूछ रहा है कि आपको इसको Uninstall करना है या नहीं, येस और नो। अगर आप यहाँ पे एन टाइप करके इंटर करते हैं तो Uninstall नहीं होगा, अगर आप यहाँ पे वाई टाइप करके यानी येस करके इंटर करते हैं तो Uninstall हो जाएगा। तो यहाँ पे हम वाई टाइप करेंगे, इंटर कर देंगे। अभी यहाँ पे सक्सेसफुली लिख के आ जाएगा। थोड़ा सा यहाँ पे आपको वेट करना होगा। अब यहाँ पे फिर से येस या नो का ऑप्शन आ रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं मेथड एग्जीक्यूशन सक्सेसफुली लिख के आ गया, यानी ये Uninstall हो गया है। फिर से अगर हम वाई टाइप करके इंटर करते हैं तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेथड एग्जीक्यूशन सक्सेसफुली लिख के आ गया है और ये Uninstall हो चुका है, ठीक है। इसी तरीके से आप किसी भी प्रोग्राम को Uninstall कर सकते हैं, किसी भी सॉफ्टवेयर को Uninstall कर सकते हैं with the help of command prompt. तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। सो फ्रेंड्स, आई होप आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर आपकी कोई क्वेरी है तो कमेंट बॉक्स पे कमेंट करके जरूर पूछें। एक नई वीडियो के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए good bye, all the best.